Hi everyone, welcome to our channel live site visit. मैं हूं आपकी होस्ट, आपकी दोस्त सोनम एंड आ गई हूं एक और अमेजिंग प्रॉपर्टी के साथ। जी हां, आज मैं एक अमेजिंग ऐसी फाइव स्टार प्रॉपर्टी के बारे में बात करूंगी जहां का पेमेंट प्लान सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिव पॉइंट है। यहाँ पर मैं आपको शोकेस करूँगी सबसे पहले एक थ्री बी एच के का सैम्पल फ्लैट, उसके बाद हम डिटेल्स की बात करेंगे। लेकिन गाइस, पेमेंट प्लान की जो मैं बात कर रही हूँ जो सबसे अट्रैक्टिव है वो ये है कि यहाँ पे ट्राई सिटी का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है जहाँ फोर्टी सिक्सटी का पेमेंट प्लान चल रहा है। जी हाँ, इनिशियली आपको फोर्टी परसेंट पे करना है एंड उसके बाद जब पोजीशन आपको मिल जाएगा तब आपको सिक्सटी परसेंट पे करना है। Now isn't it amazing? And best thing is forty percent में से भी आप सिर्फ दस परसेंट पे कीजिए, थर्टी परसेंट आप किसी भी बैंक से लोन करवा सकते हैं। तो गाइज, आज हम आज मैं आपको दिखाऊंगी थ्री बी एच के का सैम्पल फ्लैट एंड बहुत ही अमेजिंग होने वाला है ये। इसका साइज़ रहने वाला है fourteen hundred and seventy seven square feet. तो चलिए देखते हैं। सो गाइस, हम आगे हैं ड्रॉप ऑफ पॉइंट पे एंड आप देख सकते हैं यहाँ से हमारी टावर की एंट्रेंस शुरू हो गई है। बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, मतलब मुझे लग ही नहीं रहा है कि मैं किसी प्रोजेक्ट पे आई हूँ। मुझे वाकई ऐसा लग रहा है कि किसी फाइव स्टार होटल में एंटर करने जा रही हूँ मैं। जस्ट have a look, बहुत ही ज़्यादा ग्रैंड एंट्रेंस है, बहुत ही सटल और बहुत ही प्यारे से इन्होंने वाइब्स क्रिएट किए हैं with this green plants. And आप देख सकते हैं, ये देखिए आप एंट्रेंस देखिए, हाइट देखिए, लाइट्स यहाँ पर रहने वाली है, बहुत ही अमेजिंग रहेगा ये एंट्रेंस। तो गाइस, सबसे पहले बात करते हैं टावर के गेट की। आप देख सकते हैं कितना ग्रैंड लग रहा है ये, कितना अमेजिंग है। जस्ट have a look, पूरे इसमें आयरन एंड वुडन वर्क किया है, बहुत ही ज़्यादा ग्रैंड। वाकई एक फाइव स्टार रेटिंग दूंगी अगर मुझे रेटिंग देनी पड़े यहाँ तो। चलिए आगे बढ़ते हैं। वाह, तो जैसे किसी होटल का रिसेप्शन रहता है वैसा ही एक फाइव स्टार होटल के रिसेप्शन की तरह है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपके गार्ड रहेंगे जो बैठे रहेंगे एंड यहाँ पे आपका वेटिंग एरिया आ जाता है। अब अगर आप इस सोफ़े को देखें तो देखो कितनी रॉयल लुक में ये सोफ़ा तैयार किया गया है। ऐसा लग ही नहीं रहा है कि किसी प्रोजेक्ट का सोफ़ा है, वाकई लग रहा है किसी फाइव स्टार होटल में हम आए हैं। लुक एट the chandelier, ये बहुत ही ज़्यादा ग्रेसफुल एंड एलिगेंट लग रहा है। जस्ट have a look, हर चीज़ इस प्रोजेक्ट की बहुत ही ज़्यादा ग्रेसफुल, एलिगेंट एंड अमेजिंग है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो आगे आते ही आप देख सकते हैं ये हमारा पैसेज वे आ जाता है। एंड तो गाइस अगर मैं एलिवेटर्स की बात करूँ तो यहाँ पर आपको दो एलिवेटर्स मिलने वाले हैं एंड साथ ही साथ हर फ्लोर पर आपके चार फ्लैट्स रहने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे सैम्पल फ्लैट की तरफ। एलिवेटर्स के साथ साथ स्टेयरकेस भी प्रोवाइड की गई है, so if you want to burn up your calories you can use staircase too. And यहाँ आ जाता है आपको वुडन डोर प्रोवाइडेड है, नॉर्मल लॉक इन की सिस्टम है। तो चलिए अंदर चलते हैं। वाओ, तो गाइस फॉयर एरिया में मैं एंटर हो चुकी हूँ एंड आप देख सकते हैं कितने ब्यूटीफुली उन्होंने फॉयर एरिया को डेकोरेट किया है with this little bench and this mirror, जो बहुत ही ग्रेसफुल लग रहा है। आप कुछ ऐसे ही डेकोरेट कर सकते हैं। जस्ट have a look, इन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुल सा वॉलपेपर लगाया है, कुछ ऐसे ही आप लगा सकते हैं। यहाँ पे प्यारी सी वॉच है, सॉरी क्लॉक है, बहुत ही प्यारी सी क्लॉक है ये and it looks beautiful here. And यहाँ लिखा भी है रेलवे क्लॉक, तो बहुत ही यूनिक डिज़ाइन का है। तो यहाँ पे सबसे पहले आ जाता है हमारा common washroom. Just have a look. आप कॉमन वॉशरूम की बेस्ट बात यह है कि आपकी प्राइवेसी मेंटेन रहती है। अगर आप चाहते हैं कि गेस्ट आपके बेडरूम तक ना आए एंड वॉशरूम उनको यूज़ करना हो तो ये पाउडर रूम वो यूज़ कर सकते हैं आराम से। यहाँ पर आपको ब्रांडेड फिटिंग्स मिलने वाली है एंड इसके टाइल्स होंगी एंड आपको फुल लेंथ वॉल टाइल्स मिल रही है। एंड साथ ही साथ आप देख सकते हैं बहुत ही अमेजिंग इन्होंने शावर एंक्लोजर लगाया, आप भी ऐसा कुछ लगा सकते हैं। तो चलिए चलते हैं हमारे फर्स्ट बेडरूम की तरफ। Wow, so this is the first bedroom. Now just look at this, amazing I must say. उन्होंने इस रूम की वाइब बहुत ही प्यारी क्रिएट की है। पेंट आप देख सकते हैं, ये जो बहुत समर कलर्स यहाँ पे यूज़ किए हैं बहुत ही अमेजिंग है एंड काफ़ी मूवेबल स्पेस है। इन्होंने क्वीन साइज बेड लगाए हैं एंड उसके बाद भी बहुत ज़्यादा स्पेस है। तो बहुत स्मार्ट वर्क किया है इन्होंने, इस टाइप की चीज़ें बनाई जिससे कम से कम स्पेस यूज़ हो एंड ज़्यादा से ज़्यादा सामान आप रख सको। फॉल सीलिंग इन्होंने तैयार किया, आप भी कुछ ऐसा करवा सकते हैं। आप देख सकते हैं कि पंखा भी बहुत यूनिक सा है, बहुत ही स्टाइलिश एंड एलिगेंट लग रहा है। And just look at this, ये बहुत ही अमेजिंग से इन्होंने कोट्स लगाई है, stay positive, we are what we repeatedly do. So this is very amazing thing, बहुत ही पॉजिटिव कोट्स यहाँ लगाई है। आप भी कुछ ऐसे आइडियाज़ लेके यहाँ रूम डेकोर में लगा सकते हैं। एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं लैम्प बहुत खूबसूरत है एंड लाइट से मुझे याद है यहाँ पर आपको twenty four seven power backup मिलने वाला है, वाटर सप्लाई मिलने वाला है, साथ ही साथ ट्वेंटी फोर सेवन सिक्योरिटी भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ आ जाती है आपकी balcony. Let's have a look.
तो गाइज़ ये है हमारे फर्स्ट बेडरूम की बालकनी जो कि कनेक्ट करेगी आपके लिविंग रूम से। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है। यहाँ पर आप बीन बैग लगा सकते हैं, अपने टेबल चेयर लगा सकते हैं, कोई झूला लगा सकते हैं। बहुत अमेजिंग तरीके से इसे डेकोरेट कर सकते हैं। इन्होंने ग्रीन प्लांट्स लगाए हैं, आप भी कुछ ऐसा लगा सकते हैं, थोड़े और फ्लावर पॉट्स लगा सकते हैं। एंड गाइस चाय और कॉफ़ी से मुझे याद है कि यहाँ पर भी पी सकते हैं, लेकिन यहाँ पर एक क्लब हाउस भी अवेलेबल है जो बहुत ही जल्द ऑपरेशनल हो जाएगा। वहाँ पर आप आराम से अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ इंजॉय कर सकते हैं। फाइन डाइनिंग रेस्टोरेंट वहाँ पर होगा। तो बहुत ही अमेजिंग फैसिलिटीज़ है। ऐसे धीरे धीरे हम आगे भी डिस्कस करेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सो गाइस अब आगे हम फर्स्ट बेडरूम से लिविंग रूम की तरफ एंड एंटर करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले बहुत ही यूनिक विंटेज सी इन्होंने टेबल लगाई है, बहुत ही यूनिक डिज़ाइन की है। एंड यहाँ पे एक प्यारा सा कैरेज टाइप्स भी रखा है। मुझे इसको देख के अपना बचपन याद आ गया है। यहाँ पर ये बहुत ही प्यारा सा टाइपराइटर है, बहुत ही यूनिक चीज़ें हैं। आप देख सकते हैं बेल लगाई है, बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है। थोड़ा इंडो वेस्टर्न सा थोड़ा ट्रेडिशनल सा कॉन्सेप्ट है जो आपको विंटेज लुक देता है। कुछ ऐसा ही आप अपने घर के भी कर सकते हैं, अपने घर पर भी कर सकते हैं। एंड यहाँ आ जाते हैं हम हमारे लिविंग रूम की तरफ। तो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है। इन्होंने थ्री सीटर काउच लगाया है या सोफ़ा लगाया है, आप फाइव सीटर तक इसे कर सकते हैं। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस है ये एरिया। वॉल्स पर अगर आप नज़र डालें तो बहुत ही खूबसूरत एंड डिफरेंट लुक है। इन्होंने ये ग्लास प्लेट्स लगाई है जो बहुत ही यूनिक डिज़ाइन की है। आप भी कुछ ऐसा ही करवा सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने टेबल रखी है, आप देख सकते हैं। एंड बहुत ही एलिगेंट तरीके से रखा है कि जैसे लिविंग रूम है, लिविंग रूम में ये चीज़ें रहती हैं, तो वैसे ही पेंटिंग लगाई है। बहुत ही यूनिक कॉन्सेप्ट है। एंड यहाँ आ जाता है आपकी बालकनी जो कि अटैच रहेगी आपकी फर्स्ट बेडरूम से। तो आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर इन्होंने false ceiling and ambient lighting से डेकोरेट किया है। रूम की एक अलग ही वाइब क्रिएट की है। आप भी कुछ ऐसा ही कर सकते हैं। एंड यहाँ आ जाते हैं हमारे डाइनिंग स्पेस की तरफ। तो let's have look and just see, बहुत ही यूनिक विंटेज लुक में इन्होंने इसको भी तैयार किया। आप प्लेट्स पे नज़र डालेंगे तो सब कुछ बहुत ही एथनिक वाइब दे रहा है, बहुत ही यूनिक वाइब दे रहा है। आप पीछे देखेंगे तो जैसे कि डाइनिंग स्पेस की बात हो रही है तो खाने की चीज़ें तो आती है, तो उन्होंने वैसा ही कुछ यहाँ पे लगाया है which is very unique in itself and बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही है ये चीज़। आगे बढ़ते हैं हमारे किचन की तरफ। Come on. So house holders की फेवरेट जगह जहाँ सबसे ज़्यादा टाइम स्पेंड होता है किचन। तो आप देख सकते हैं कम्प्लीटली मॉड्यूलर किचन आपको प्रोवाइड होने वाली है। एंड यहाँ पे आपको सिंगल सिंक मिलेगा with rotating faucet and just see इसका हाइड्रोलिक क्लोजर रहने वाला है।
Very soft closure. Refrigerator के लिए एक स्पेस तैयार की गई है, आप अपना रेफ्रिजरेटर यहाँ पे रख सकते हैं। And it's beautiful I must say. यहाँ पे आपको आर ओ एंड गीज़र का प्रोविजन भी प्रोवाइड किया जाएगा। एंड यहाँ से आ जाती है आपकी कोर्टयार्ड या बालकनी। तो गाइस यहाँ आ जाता है आपका कोर्टयार्ड या बालकनी। आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है। इन्होंने यहाँ टेबल और चेयर लगाया, बट I am sure आप इसको थोड़ा और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। आप यहाँ पे कोई फूसबॉल टेबल लगा लीजिए, कोई बारबेक्यू लगा लीजिए। You can enjoy everything and anything here. काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है एंड आप यहाँ पे कोई इंडोर गेम्स खेल सकते हैं, आउटडोर गेम्स खेल सकते हैं थोड़े से। And indoor and outdoor games से मुझे याद है, यहाँ पर क्लब हाउस में आपको इंडोर एंड आउटडोर गेम्स की फैसिलिटी भी मिल जाती है, which is again and another amazing thing. चलिए आगे बढ़ते हैं। तो गाइस चलिए आगे एक्सप्लोर करते हैं इस घर के बाकी दो बेडरूम। सो यहाँ से आ जाते हैं आपके बाकी दो बेडरूम का रास्ता। तो यहाँ आ जाता है आपका स्टोर। तो काफ़ी स्पेशियस है, इन्होंने स्टोर बनाया है। आप इसको पूजा रूम भी बना सकते हैं या जैसे मर्जी इस एरिया को यूटिलाइज कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इन्होंने इस पैसेज को भी बहुत सुंदर तरीके से डेकोरेट किया है। ऊपर सारा वुडन वर्क किया है विद कंसील लाइटिंग्स। आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। एक बहुत ही सुंदर सी पेंटिंग लगाई है जो बहुत ही अलग वाइब दे रही है। आप भी कुछ ऐसा ही क्रिएटिव यहाँ पे कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे एक मिरर लगा सकते हैं, टेबल लगा सकते हैं, या जैसे मर्जी आप डेकोरेट करना चाहे। चलिए बढ़ते हैं हमारे सेकंड बेडरूम की तरफ। तो गाइस आ गए हैं हम हमारे सेकंड बेडरूम में एंड काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस आप देख सकते हैं। इन्होंने यहाँ वार्डरोब्स बनाई है एंड बहुत ही सुंदर वार्डरोब्स हैं। आप भी कुछ ऐसा बना सकते हैं। अगर आप कलर देखें तो बहुत ही लाइट और कलर्स यूज़ किया है यहाँ पे, जैसे कि वहाँ ब्लू था, यहाँ पिंक है। एंड I think जैसे वो बॉयज़ का रूम हो सकता है तो एक गर्ल्स का रूम हो सकता है, कुछ ऐसा आप ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग इन्होंने किया है। यहाँ पर भी एक बालकनी है जो हम आपको जल्दी दिखाएंगे। एल ई डी इन्होंने यहाँ पे लगाया, आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। And just have a look over and all, बहुत ही सुंदर, बहुत ही डिसेंट स्पेस है। आप यहाँ पे चाहे तो कोई बीन बैग वगैरह लगा सकते हैं या जैसे मर्जी आप इसे डेकोरेट करना चाहें। चलिए चलते हैं हमारे वॉशरूम की तरफ। तो वॉशरूम में आप देखेंगे टाइल वर्क बहुत ही यूनिक, बहुत ही सुंदर है। बहुत ही अलग अलग ह्यूज़ में इन्होंने टाइल वर्क दिया है। यहाँ पे भी आपको एंटी स्किड टाइल्स मिल रहे हैं, ब्रांडेड फिक्सचर्स मिल रहे हैं, फुल लेंथ वॉल टाइल्स मिल रही है। एंड आप देख सकते हैं कि इन्होंने कितना सुंदर एंड यूनिक मिरर लगाया है। आप भी कुछ ऐसा करवा सकते हैं।
जैसे कि मैंने कहा था, चलते हैं इस रूम की बालकनी की तरफ। कम ऑन। सो यहाँ आ जाती है बालकनी। तो ये आ जाती है गाइस बालकनी। काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है इस रूम की अपनी बालकनी। यहाँ पर भी आप सर्दियों में धूप एंजॉय कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे इन्होंने ग्रीन एरिया तैयार करने वाले हैं, ये तो बहुत सुंदर व्यू आपको यहाँ से आने वाला है। यहाँ पर आप दोबारा से टेबल या चेयर लगवा सकते हैं, एक प्यारा सा कैंडल लाइट अपने लव्ड वंस के साथ प्रिपेयर कर सकते हैं, बारबेक्यू लगा सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्पेशियस है, कोई झूला लगा सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग एरिया है ये। एंड शाम को बैठ के सब्जियां काट सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। बहुत ही अमेजिंग एरिया है एंड वाकई धूप बहुत अच्छी आती है यहाँ से। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब चलते हैं हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ। Come on. Wow, तो हम आ गए थर्ड बेडरूम में and I like what I see. आप देख सकते हैं कि उन्होंने इनबिल्ट वार्डरोब बनाई है, आप भी कुछ ऐसा कर सकते हैं। इससे बहुत ज़्यादा कम स्पेस बच जाती है, बहुत कम स्पेस कंज्यूम होती है I would rather से। इन्होंने वेंटिलेशन के लिए विंडो प्रोवाइड की है एंड लाइटिंग आप देखते हैं, नेचुरल लाइटिंग बहुत ज़्यादा है यहाँ पे। एंड यहाँ पे इन्होंने बहुत ही प्यारी सी ड्रेसिंग तैयार की है मस्त से। आप देख सकते हैं यहाँ पे उन्होंने ज्वेलरीज भी रखी है to give it that look. And ये बहुत ही विंटेज फॉर्म में है, आप देख सकते हैं पहले के ज़माने में जैसे टेबल यूज़ होती थी वैसे ही की है, ताकि to you know connected to the roots, जो कि बहुत ही सुंदर बात है। And just look at the colour, इन्होंने ग्रीन कलर यूज़ किया। मैंने कहा है पूरे घर में इन्होंने बहुत ही लाइट कलर्स यूज़ किए, जैसे कि येलो हो गया, पिंक हो गया, ब्लू हो गया, now green. And आप देख सकते हैं बहुत ही समर कलर्स है ये, बहुत ही सूदिंग एंड कामिंग इफेक्ट दे रहे हैं अपने आप में ही। एंड चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप एल ई डी लगा सकते हैं यहाँ पर अपना, you can enjoy popcorn with your family members. And here come let's have a look. And यहाँ पर आ जाता है आपका वॉशरूम। काफ़ी डिसेंट स्पेस है, इन्होंने शावर इंक्लोजर लगाया है, आप भी कुछ ऐसा लगा सकते हैं। ब्रांडेड फिटिंग्स आपको दी जा रही हैं। आप देख सकते हैं टाइल वर्क कितनी यूनिक इनके टेक्सचर्स है टाइल के, बहुत ही प्यारे लग रहे हैं। एंड डिसेंट फिटिंग रहने वाली, वेंटिलेशन के लिए विंडो भी रहने वाली है। तो है ना ये एक अमेजिंग सा रॉयल फाइव स्टार फ्लैट। जी हाँ, ये फ्लैट है OMAXE the resort project का। यस, बहुत ही अमेजिंग प्रोजेक्ट है ये, एकदम रिजॉर्ट वाली वाइब्स देने वाला। तो अगर हम आगे लोकेशन की बात करें गाइस, तो ये लोकेटेड है New Chandigarh की प्राइम लोकेशन में, एयरपोर्ट रोड के बिल्कुल सामने। एंड गाइस सबसे बढ़िया बात यहाँ की ये है कि इसके जो सामने वाला एरिया है वो नॉन कंस्ट्रक्शन जोन है, तो आप हमेशा ही यहाँ पर ग्रीन वाइब्स का एंड एफॉरेस्टेशन का एंड इन चीज़ों का मज़ा लेने वाले हैं बहुत ज़्यादा। आगे हम बात कर रहे हैं कि लोकेशन की और ज़्यादा, तो गाइस ये डायरेक्टली कनेक्टेड है आपकी हिमाचल रोड से, आपकी एयरपोर्ट मोहाली रोड से, आपकी चंडीगढ़ से एंड साथ ही साथ Punjab से भी। गाइस अगर मैं फैसिलिटीज़ की बात करूँ तो पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि यहाँ पर आपको twenty four seven water supply, electricity supply and security मिलेगी। साथ ही साथ गाइस जैसे कि मैंने कहा है कि एक फाइव स्टार प्रॉपर्टी की तरह आपको यहाँ पे रहने वाली फील आने वाली है, तो फाइव स्टार अम्यूनिटीज़ ही आपको मिलने वाली है क्लब हाउस में, जो भी आपको मिलती है जब आप फाइव स्टार होटल में जाते हैं, जैसे कि पूल हो गया, इंडोर एंड आउटडोर गेम्स हो गए, तो ये सारा कुछ फाइन डाइन रेस्टोरेंट हो गया, तो ये सारा कुछ आप एंजॉय कर सकते हैं। एंड गाइज OMAXE फेज़ वन का जो हमारा क्लब हाउस है वो ऑलरेडी ऑपरेशनल है और आगे भी जो बाकी डिज़ाइन किए गए क्लब हाउसेस वो भी ऑपरेशनल होने वाले हैं। एंड गाइज आगे अगर मैं बताऊं आपको तो यहाँ पर आपको डेडिकेटेड कार पार्किंग भी मिलेगी। क्यों हुई ना बुरी फाइव स्टार फैसिलिटीज़? जी हाँ, तो मैं यही कहूँगी कि आप घर नहीं पूरा आशियाना लेंगे अपने लिए। गाइस आज ना मैं घर से डिसाइड करके आई थी कि आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। तो आज इस प्रोजेक्ट में OMAXE the resort के हम स्टैंडर्ड लेआउट प्लान्स की बात करेंगे। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर two B H K, three B H K and penthouses available होंगे, जिनके towers G plus twenty two and G plus twenty four के कॉन्सेप्ट से तैयार किए गए हैं। अगर मैं टू बी एच के की बात करूँ तो सबसे पहले आ जाता है टू बी एच के, जहाँ पर आपको two bedroom, washroom and hall available होगा, जिसका साइज रहेगा one thousand and thirty four square feet. फिर आगे आ जाता है आपका two B H K with washroom and utility area, जिसका साइज रहेगा twelve hundred and sixty square feet. Guys अब हम बात करेंगे three B H K washroom and store जहाँ पर अवेलेबल होगा, यानी कि हमारे three B H K flats की विद स्टोर। इनके साइजेस रहेंगे fourteen hundred and seventy seven square feet and fourteen hundred and eighty six square feet. जो fourteen hundred and seventy seven square feet है उसका सैम्पल फ्लैट हम ऑलरेडी आपको इस वीडियो में दिखा चुके हैं। तो गाइस जो आपका fourteen hundred and seventy seven square feet वाला फ्लैट रहने वाला है वो आपका ग्रीन फेसिंग, इंटरनल फेसिंग या पार्क फेसिंग रहने वाला है। एंड अगर मैं fourteen hundred and eighty six square feet वाले फ्लैट की बात करूं तो वो आपका ओपन फेसिंग रहने वाला है। दोनों में ही आपको three bedrooms, washroom, kitchen and store available होगा। गाइस अगर मैं पेंट हाउस की बात करूं तो simplex penthouses and duplex penthouses दोनों ही कैटेगरीज अवेलेबल है। सिम्प्लेक्स पेंट हाउसेज में सबसे पहले मैं बात करूंगी three B H K with washroom and two utility areas की। जी हाँ, आपको दो यूटिलिटी एरियाज रहेंगे थ्री बी एच के के साथ। एंड गाइस इसका साइज रहेगा two thousand eight hundred and seventy five square feet.
Guys, अब हम आगे बात करेंगे सिंप्लेक्स Penthouses कैटेगरी में ही आपकी four B H K category आ जाती है, जहाँ पे आपको four B H K four washrooms के साथ साथ ही साथ आपको इसमें puja room, store room and utility room भी मिल जाता है। तो इनके इसमें ये दो साइजेस अवेलेबल रहेंगे। एक साइज़ रहेगा आपका three thousand two hundred nineteen square feet का एंड दूसरा रहेगा three thousand four hundred thirty eight square feet. Guys, अब हम बात करेंगे ड्यूप्लेक्स Penthouses की। तो ड्यूप्लेक्स Penthouses में दो दो साइजेस कैटेगरीज आ जाती है। इसमें four B H K with utility room and store रहेगा विद फोर वॉशरूम्स एंड इनके दोनों के अलग अलग साइज रहेंगे। पहले का साइज़ है three thousand two hundred and forty two square feet and दूसरे का साइज़ रहेगा three thousand six hundred and thirty seven square feet. तो गाइज़, अगर मैं पोजेशन की बात करूं तो इस प्रोजेक्ट का पोजेशन आपको दो से तीन साल में मिल जाएगा। साथ ही साथ गाइज़, अगर आप इन्वेस्टमेंट के लिए कोई बहुत अमेजिंग प्रॉपर्टी देख रहे हैं New Chandigarh में, तो OMAXE the resort एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। यहाँ पे आप वेकेशन भी स्पेंड कर सकते हैं, तो रहने के लिए भी एक बहुत ही अमेजिंग ऑप्शन है ये। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो? क्योंकि मैंने इस वीडियो में पूरी कोशिश की है कि मैं आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूँ, तो प्लीज़ आप मुझे आप कमेंट में ज़रूर बताएं कि कैसी लगी आपको ये video. And if you like the video then definitely like the video. Also do not forget to subscribe to our channel Live Site Visit. आपकी होस्ट आपके दोस्त सोनम अभी आपसे विदा लेती हूँ। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।